Hello everyone, in this video we discuss about body covering in animals. Animals की body किस चीज से covered होती है और उसके physical features क्या-क्या होते हैं, उसको हम इस topic में discuss करेंगे. जैसे कि हमने previous topic में आपको बताया था eating habits of different animals like herbivores, omnivores और carnivores के बारे में, उस topic में हम discuss करेंगे body covering of animals. As we look around, we observe animals with different physical features. जैसे कि हम अपने चारों तरफ देखते हैं, तो हम देखते हैं कि जानवरों के अंदर उनके features अलग-अलग होते हैं. किसी की height अलग होती है, कुछ जो होते हैं, वो फर वाले होते हैं, कुछ के उपर feathers होते हैं, कुछ के उपर scale lines बनी रहती हैं. डिफरेंट एनिमल्स हैव डिफरेंट बॉड़ी कवरिंग, सच अज फर, shells, feather and scale. कुछ के उपर बाल होते हैं, बहुत जादा फर होते हैं, शेल होते हैं, कुछ शेल के अंदर होते हैं, जिस लाइक दिस. देखिए, इस figure में snail है, यह जब भी कोई उसको danger फील होता है, तो वो shell के अंदर गुछ जाता है, हैता है ना, ऐसा, shell, उसकी बाड़ी को cover करने का काम करती है, safe रखती है, उसको यह hard होता है, बहुत. Animals such as bear, sheep and goat have fur on their body, जैसे animals है, bear, भालू, sheep और goat, यह सब के ऊपर क्या होते हैं, fur होते हैं, The wool on sheep and the fur on bear help them to stay warm during the cold weather, जो sheep के ऊपर wool होता है, और जो bear के ऊपर fur होता है, जो sheep के ऊपर fur होता है, और जो bears के ऊपर fur होता है, वो किस चीज़ में उनको help करता है, वो उनकी body को warm रखता है, जब cold weather होता है, तो उनको ठंडा न लगे, इसलिए उनके ऊपर यह fur होते हैं, वो उनको सीफ रखते हैं cold weather से, Some animals such as fish, crocodile and lizard have skill on their body, जिसे कुछ animals हैं, जिसे lizard हैं, crocodile हैं और fish हैं, इनके ऊपर skills बनी रहती हैं, लाइंस दारिया टाइप के बनी रहती हैं, fish scales prevent water from entering the body, जो fish के ऊपर scales होती हैं, जो lines होती हैं, वो water को enter करने से बचाती हैं, उनको कि पानी उनकी body के अंदर न जाए, and hence protect the fish, scales on the body of snakes help to move on the ground, जो scales होती हैं, snake के ऊपर, जो scales होती हैं, वो किस चीज़ में उनको help करती हैं, कि वो properly ground पे move करें, जो fish के ऊपर और lizard के ऊपर होती हैं, फिश के ऊपर जो lines होती हैं, वो water से उनके prevent करती हैं, क्यूंकि body के अंदर water न जाए, और जो snake के अंदर होती हैं, वो उनके move करने में help करती हैं, ऐसे ही जो उनकी lines बनी रहती है animals के उपर वो उनको किसी न किसी चीज में help करती है जैसे fur जो होता है वो help करता है warm रखने में animals की body को bear की body को warm रखने के लिए कौन help करता है fur और wool help करता है sheep को warm रखने के लिए क्योंकि sheep जो होता है बहुत cold weather में होता है कुछ सुम एनिमल सच ऐस पॉर्कुमाइड ऐसों पॉर्कुपाइड थे उस अंधियर थैयर कीशिए इस दिश्मिल को ओर उस बादा भाध मुगाइड है है कोई दूंस में आ जाया है तो क्या करता है अपने हीर को कडा कर ले यह अ इसे जो हिर सोचोने वों कि तरह होते हैं बहुंतं हैं इससे कोई खार क्या नहीं सकते हैं इस वजह से वो पीडिशेतर आप की बॉड़ी में बहुत सुवियों की तरह शार्प होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, क्विल्स, they protect porcupines, snails and tortoise have a hard shell on their body, snails और जो tortoise होते हैं, कचवे होते हैं, उनके उपर क्या होते हैं, hard shell होती, इस तरीके की shell होती है, एक कवच होता है, जो कि उन्हें enemies से बचाता है, और किसी भी मुसीबत से बचाता है, है न, hard shell के अंदर जैसे ही उन्हें कोई भी danger feel होता है, वो तुरंट जो है, वो अपने पूरी body को shell के अंदर कर लेते हैं, insects such as cockroach have a hard outer covering on their body, insects, कुछ insects भी हैं, जैसे कि cockroach उन्हें की जो outer covering होती है, वो hard होती है, birds are covered with feathers, जो bird होती हैं, जितने भी पक्षी होते हैं, वो किसे covered होते हैं, feathers से, the feather help them to fly and protect them from heat and cold, जो bird के feathers होते हैं, वो किस चीज़ से उनको protect करते हैं, उनको पहले बात heat और cold से protect करते हैं, अतिदिक ठंडी से, अतिदिक घर्मी से बचाते हैं, और उनको उड़ने में मदद करते हैं, fly करने में, उनके feathers उनकी help करते हैं, next यहाँ कुछ knowledge check के questions हैं, what is the difference between herbivores and carnivores, carnivores जो होते हैं, वो plants को सिर्फ खाते हैं, और जो the body covering helps in protection of animals, give an example, आपको जैसा कि हमने बताया, पॉर्क्यूपाइन है, वो अपनी hair निजिल लाइक structure quills को खड़ा कर लेता है, जब उससे जिससा फील होता है कि danger आने वाला है, तो उसके enemies आने वाले, तो वो अपनी hairs, उसके hairs उसको protect करते हैं, और sheep में fur होता है, तो fur भी उनको protect करता है, cold weather से, birds के feathers उनको help करते हैं, fly करने में और heat और cold से भी protect करते हैं, है ना, next one question है, what are the different type of body covering in animals, fur है, quills है, hard shell है, feather है, यह सब क्या है, example है, body covering के, ना, do you know, some animals change the color of their skin or modify their body according to their surrounding, the property of animals by which they modify according to to their surroundings, is called comma flag, इस property को क्या बोलते हैं, comma flag बोलते हैं, जब कुछ animals ऐसे होते हैं, जो कि अपने surrounding recording, अपना color change कर लेते हैं, just like chameleon, chameleon क्या करता है, कि अपना color change कर लेते हैं, गिलगेट आप लोगों ने देखा होगा, जिस तरीके का atmosphere होता है, उसके color का हो जाता है, रंग बदल देता है अबना, जिससे उसे लोग पहचान नहीं पाते हैं, है ना, तो यह कौन सी property होती है, जिससे, जिसमें जो है, the property of animal by which they modify according to their surroundings is called comma flick, I hope you understand this topic very well, thanks for watching my video.